किसान भाइयों नमस्कार, मैं विपिन सिंह आप सभी भाइयों का आपके अपने चैनल INDIAN FARMING GYAN में एक बार फिर से स्वागत है। किसान भाइयों, इस वीडियो के माध्यम से आज हम बात करने वाले हैं अदामा कंपनी के एक बेस्ट खरपतवार नाशक बजल के बारे में। बजल गेहूं का एक सेलेक्टिव herbicide है, यानी चुनिंदा खरपतवार नाशक है, जो गेहूं के मामा यानी गुल्ली डंडा, जिसे गेहूसा या मंडूसी भी कहते हैं, और साथ में जंगली जई का बहुत ही शानदार परिणाम देते हुए नियंत्रण करता है। बजल में पिनोक्साडेन पाँच दशमलव एक प्रतिशत ईसी herbicide रसायन है, जिसे मंडूसी और जंगली जई के नियंत्रण के लिए 400 एम एल प्रति एकड़ की दर से 150 से 200 लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे किया जाता है। इस खरपतवार नाशक का इस्तेमाल गेहूं बुआई के 30 से 35 दिन बाद, जब ज़्यादातर खरपतवार उग आए हों या गुल्ली डंडा और जंगली जई 2 से 5 पत्ती की अवस्था में हो, तभी करें। बजल एक ऐसी दवा है जो कभी फेल नहीं होती है, बल्कि एक बात और जान लेना ज़रूरी है कि यह केवल सकरी पत्ती में केवल गेहूं का मामा यानी गुल्ली डंडा और जंगली जई को ही कंट्रोल करती है, अन्य सकरी या चौड़ी पत्ती के खरपतवारों के ऊपर काम नहीं करती है। अन्य चौड़ी पत्ती के खरपतवारों जैसे बथुआ, सेजी, सफ़ेद सेजी, कृष्णनील, मकोय, जंगली पालक, भांग, जंगली मटर आदि को नष्ट करने के लिए बजल के साथ कार्फेंटाजोन इथाइल चालीस प्रतिशत डी एफ का 15 से 20 ग्राम प्रति एकड़ की दर से इस्तेमाल कर सकते हैं। कार्फेंटाजोल के अलावा आप चाहें तो बजल के साथ मेटसल्फुरान बीस प्रतिशत डब्ल्यू पी को 8 ग्राम प्रति एकड़ की दर से ले सकते हैं। मेटसल्फुरान बथुआ, सेजी, बनमेथी, मैना, कृष्णनील, बिसिया स्टाइवा, मुनमुन, जंगली चौलाई, पत्थरचट्टा, दूधी, हुलहुल, नगरमोथा, गाजर घास, हिरनखुरी आदि को मारने में सक्षम है। किसान भाइयों, जैसे ही गेहूं की फसल 30 से 35 दिन की हो तो खेत की निगरानी करके देख लें कि खेत में कौन-कौन से खरपतवार हैं। यदि आपके गेहूं में केवल मंडूसी और जंगली जई है, अन्य खरपतवार नहीं है, तो केवल बजल का ही इस्तेमाल करें। यदि मंडूसी के साथ अन्य चौड़ी पत्ती के खरपतवार हैं तो कार्फेंटाजोन या मेटसल्फुरान का इस्तेमाल करें। लेकिन यदि कार्फेंटाजोन और मेटसल्फुरान दोनों का इस्तेमाल करना ज़रूरी है तो प्रति एकड़ कार्फेंटाजोन 10 ग्राम और मेटसल्फुरान 8 ग्राम का इस्तेमाल करें। इस तरह यदि आप बजल के साथ कार्फेंटाजोन और मेटसल्फुरान का इस्तेमाल करते हैं तो आपके गेहूं के खेत से सकरी और चौड़ी दोनों तरह के खरपतवारों की रोकथाम बहुत अच्छी तरह से हो जाएगी। किसान भाइयों, अदामा कंपनी की बजल सकरी पत्ती के खरपतवारों के नियंत्रण के लिए बहुत ही अच्छी दवा है। गेहूं की फसल में स्प्रे करने के बाद 2 घंटे के अंदर ही खरपतवारों के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है और कुछ दिन में ही खरपतवारों का पूरी तरह से सफाया हो जाता है। किसान भाइयों, बजल का इस्तेमाल गेहूं का मामा और जंगली जई के नियंत्रण के लिए विश्वास के साथ कर सकते हैं। किसान भाइयों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।